आप सभी सौकते बात करेंगे ऐसे शांदार पेनी स्टॉप के बारे में जो मातर तीन रुपए पे मिल रहा है तो इसमें यापर जबरदस तरके से पैसे बन सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे company में कितना दम है full case study करेंगे और दोस्तों आपको बतना चाहूंगा कि आपर हम research करके बात करेंगे इस company में कितना दम है बोलकर यहाँ पर company का नाम है विकास multi crop limited के बारे में बात करें जो यहाँ पर petro chemical में business करने वाली company नज़राती है chemical sector में दम कम है कितना दम है company कितनी strong है इत्रू जड़ देख लेते company में सब कुछ बाते step by step listen करने आपको समझ में आ जाएगा यहाँ पर मैं आपको बतना चाहूंगा इसका जो revenue देखेंगे यहाँ आपको बतना चाहूंगा इसके business segment की बात करेंगे तो specialty chemical यहाँ पर specialty chemical में बहुती जबरदस तरीके से company आच्छे खासे यहाँ पर chemical का business करती है और कमाई भी इसकी बढ़ती नजराती है दोस्तों आपको बतना चाहूंगा इसके order chemical अलसो है यहाँ पर जो pharmaceutical में भी इसके chemical नजराते है और यहाँ पर particular जो special chemical है वो भी other यहाँ पर business में आ जाते हैं उनके यहाँ पर आप देखेंगे vegetable और जो आपको आपको fruit होते हैं उन पर जो fertilizer होते हैं उनमें जो यहाँ पर chemical होते हैं उनका भी production करने का काम यह पेनी श्टॉक करता है तो यह बात होगी देखे company के business के बारे में अब यहाँ पर नेक लेवर पर बात करेंगे company के fundamental के बारे में और company में क्या हो रहा है देखें यहाँ पर आपको बताना चाहूंगा लगाता है यहाँ पर जो यहाँ पर कुछ foreign investment करने वाले जो fund है वो यहाँ पर इसमें stake improve करें बढ़ा रहे है लगबग बात के तो आपको बताना चाहूंगा 3.4% का stake इसमें बढ़ाया गया है और बढ़ा बात आपको बताना चाहूंगा करोडर रूपए invest किये जा रहे 3 रूपए के stock में क्यों दोस्तों क्योंकि सभी को पता है कि इसमें दम नजर आता है अब यह दम क्या है उसके बारे में आगे बात करते है यहापर आपको बताना चाहूंगा कमपणी के जो अभी फिलाल आपको कहूंगा इसके general meeting होने के बाद कमपणी ने अनौंस किया है कि आपर वह 100 करोडर रूपए यहापर fund raise करेंगे अब यहाप fund क्यों करेंगे दोस्तों तो आपको बताना चाहूंगा कमपणी को expand करने के लिए कमपणी के business में improvement लाने के लिए यहापर वह decision ले रहे है और उसी तरके से perform करने के कोशिश कर रहे है यही तो company के decision और company की general meeting में होता है उस पे से पता चलता है कि company किस way में और कैसे perform कर रहे है बोलकर यह तो बात होगी देखे आप और आपको general meeting के जो reporter के उसको देखना आपको बता चलेगा यहापर यह सब को चीज़े देखकर आप understanding कर सकते हैं अब यहापर हम इसके profit and loss account की बात करेंगे जैसे कि performance किस way में company का और company कितना profit कमा रहे है उस पे से पता चलेगा company आगे कैसा जाएगी मैं आपको step by step बताने कुछ करूँगा इस company में आपको क्या क्या चीज़े देखनी है क्या actual हो रहा है यहापर सब कुद देखेंगे जरूर देखें यहापर sales की मामलें बताना चाहूँगा sales में company की improvement बढ़िया नज़राती है 10% की और यहापर हम net profit की बात करें इसमें भी 30% की growth नज़राती है यहापर हम net profit की बात करेंगे company के balance sheet की balance sheet में आपको कौँगा बहुती बढ़िया और शांदर थी ज़र नज़राती है दोस्तो company के पास जो current asset है वो यहापर 40% से improvement हो रही है तो इसमें एक ऐसा पता चलता है कि company में दम है और company इतनी आची तरके से improve कर रही है यह आपको दिखे ही जाता होगा कि इसके balance sheet देखने के बाद और company के पास fixed asset देखेंगे वो 11% से growth हो रही है और current asset की तो बात मैंने आपको पहले कर दी अब यहापर नेक लिए उपर बात करेंगे company के market cap के बारे में valuation के बारे में सासा दोस्तों यहापर जो उसकी growth हो रहे उसके बारे में बात करेंगे नजर आता है market cap और करजे की बात करें तो उसमें आच्छा कासा different है यहापर यह तो बात होगी company के market cap करजे की अब यहापर हम नेक लिए पर बात करेंगे company की earning per share देखे earning per share के मामले में stock कही पर भी नहीं ठेरता दोस्तों क्योंकि इसका earning per share zero दिखता है इस बात को याद रखना अब यहापर नेक लिए पर हम बात करेंगे sales के मामले में sales यहापर company की minus दिख रहे है देखे penis stock तो है बिल्कूल हमें भी पता है penis stock से उम्मीद भी क्या रखेंगे बट यहापर कुछ आच्छे भी चीज़े नजराती है उनको भी देखना चाहिए company में और कुछ चीज़े बुरी भी नजराती है उनको भी देखना चाहिए यहापर आप नेक लिए पर बात करेंगे देखे दोस्तों यहापर promoter की holding foreign निवे शेक का बढ़ता हुआ stake public यहापर दिखा रही interest यहापर आपको बताने चाहूंगा दोस्तों आप खुद देख सकते है non institution जो investor होते हैं वो बताने चाहूंगा foreign निवेशक foreign निवेशक कितना जबरदस तरीके से इसमें खरदार क्यों कर रहे हैं आपको बताने चाहूंगा foreign निवेशक बहुती कम penny stock में पैसा लगा थे दोस्तों यहापर आप खुद देख सकते हैं इसमें 6% का value नजराता है बड़िया बात है दोस् तो 13% का stake एक penny stock में यह सबसे plus point हो सकता इस company का आपको इस पर नजर जरूर रखनी है आप यहापर और कुछ interesting और जबरदस बाते भी मैं आपको बताओंगा step by step listen करते रहना क्या श्रो के मामलें बताना चाहूंगा 2019 में company minus में थी दोस्तों बिल्कुल minus में 11 करोड माइनस में थी यहाँ पर आप देखेंगे तो आप बताना चाहूंगा 3 करोड से plus में है तो यहाँ पर हमें पता चलता कि company 2020 में performance में improvement ला चुकी है और perform करकर भी दिखा रही है बोलकर अब यहाँ पर यह तो चीज़े हो देखें के cash flow के बारे में अब यहाँ पर नेक लिए पर बात कर sales 70% से नीचे माइनस में जा चुकी है यहाँ पर नेट प्रॉफिट की बात करें नेट प्रॉफिट 77% से माइनस में गया है इस बात को यह दखना देखें यह बात हो रही quarterly basis पर second quarter के और third quarter के result को compare करके दिखा रहा हूं अब यहाँ पर quarter के result देख चुके है अब यहाँ पर जैसे कि आपको बता चूँगा result के मामले में तो हो गई बात यहाँ पर हम बात करेंगे return के मामले में stock का return आप खुद देख सकते company को list होकर एक साल भी पूरानी हुआ है और company का performance देखेंगे तो एक साल में stock ने 66% का return कमाग दिया है आपको यह तो rate nation दिखता होगा दोस्तो बट इससे भी बड़िया बात आपको एक साल का performance देखना पड़ेगा एक साल में stock ने 66% का return कमाग दिया है तो बड़िया और जबर्दस बात नजर आती है आप यहाँ पर यह तो return आपने एक साल के बात कर ली बट यहाँ पर company में और भी actual दम है क्या जैसे कि हम यहाँ पर क इसने कोशिश करेंगे तब उसमें lower circuit लगा होगा तो देखिए आपको यहाँ पर ना खरीतते आ रहा है ना बेशते आ रहा है कि बात होती है दोस्तों बहुत से investor के साथ होती है यहाँ पर जब stock normal trade करता है यह सबसे अच्छा और जबर्दस time trade होता है इन्वेस्ट करने के ल और आपको बताना चाहूँगा अभी फिलाल देखेंगे इसमें तो यहाँ पर आपको जबर्दस तरके से आपर circuit देखेगा इन चीज़ों को जरूर देखना और आपको कहूँगा बहुत से लोग आपको बताएंगे खरीदो खरीदो बट आपको कितना पता है उस stock के बार की बट एक बात बताना भूल गया था देखें कंपनी के जो प्रमोटर उनके बारे में 19% से प्रमोटर ने स्टेक कम किया है इसको भी याद रखना देखें कंपनी को जो चलाते है वही 19% का स्टेक कम कर रहे है ऐसी क्या वज़ा हो सकती दोस्तो इस बात को भी याद रखना और company में आप जरूर invest करना ही चाहेंगे तो आपको बताना चाहूँगा कि आप सोच समझ कर invest केजिए value के मामले में stock में देख सकते 38% का value नजराता है और इसमें पैसे लगाने पे कितने दोस्तो 100-200 बस खतम इसके उपर तो नहीं invest करना ही चाहिए जो खरीदेंगे वो ज़्यादा फज जाएंगे दोस्तों आपको बता रहों कि बार बार यहाँ पर आप quality वाले stock के साथ जाना यहाँ पर आपका quality जो stock रहते हैं उनका benefit आपको जिंदगी बरूर के लिए होगा यह क्या होता है 2-4 रुपए 10 रुपए profit कमाने के इसमें आपका time भी waste होगा और जो stock आपको कमा के नहीं दे रहे हैं दोस्तों उस पर आप time लगाएंगे तो आपको जो अच्छे stock का selection करना चाहिए उसमें जो आपना time और पैसे invest करना चाहिए उसमें आप पैसे नहीं invest करेंगे तो ऐसे stock में आपको कहुंगता होगा कि आप यहापर जो रद्धी होती है उस तरके से पैसे लगाएंगे तो भी चल जाएंगा जैसे कि आप कहुंगा 20 रूपए 30 रूपए 50 रूपए 100 रूपए उससे ज़्यादे पैसे नहीं लगाने है क्योंकि इसके आपको कहुंगा प्राइज ही है 300 रूपए तो इससे ज़्यादा पैसे नहीं लगाने और नहीं यहापर invest करने बोलकर आई होप आप यहाप पर विकास multi crop stock के बारे में बड़या तरकिस understanding होते होगे जो भी detail बताई आप यहापर आप खुद का भी decision खुद ले सकते हैं सबी चीजे मैं आपको दिखा दी मेरे तरफ से जो हो सके मुझे यहापर comment पुछा के तक सर इसके बारे में बताई बोलकर आप proper तरकिस investment करेंगे listen करेंगे फायदे में आप रहेंगे दोस्तों क्योंकि हर किसे को यहापर अलग-अलग stock select करने की यहापर freedom है बट आप यहापर आप select करते टाइम जरूर अपने पैसे खुद invest कर रहे हैं इस हिसाब से सोचकर invest करना दोस्तों thank you so much आपका किम्तियों देने के लिए वीडियो अच्छा लगा effort अच्छे लोगे तो like subscribe करना stock market के update आपको free of cost यहापर मिलते रहेंगे thank you